नमस्कार फ्रेंड्स, आज आपके सामने एक ऐसी हस्ती कि जो अपने आप को प्रूव किया हुआ है, अपने आप को एक ऐसे मिसाल अपनी ज़िंदगी में बनाया है कि जिससे कि समाज खुद प्रेरणा लेती है। पूर्व ब्यूरोक्रेट और वर्तमान में बिहार भारतीय जनता पार्टी में स्पोक्स पर्सन, अपने आप में एक इतने बड़े ओहदे पे और उससे पूर्व बहुत सारे अनेक विभागों में, कहीं डायरेक्टर, कहीं वर्ल्ड बैंक, कहीं और किसी ज़िले में जिलाधीश, मतलब कई एक जगहों पर उन्होंने काम किया और अपने जीवन को समाज से जोड़ के रखा और समाज में इतनी सुंदर, इतनी अच्छी व्यवस्था स्थापित की जिसके लिए आज पार्टी उनको एक रिवार्ड के तौर पर स्पोक्स पर्सन बनाई है बिहार राज्य में। पार्टी का नाम है भारतीय जनता पार्टी और नाम है उदय कुमार सिंह। उदय भैया, आप एक स्वयं सुलझे हुए और बड़े ही मजबूत कठोर निर्णय लेने वाले ब्यूरोक्रेट रहे हैं। शुरुआत हम वहीं से करते हैं कि आपकी ब्यूरोक्रेसी में बहुत सारे लोगों के लिए इतना सुंदर अनुशासन प्रिय प्रशासन शासन चला, उसके लिए किसको श्रेय देना चाहेंगे आप? क्योंकि आपने उस पारी को बखूबी बहुत सुंदर तरीके से प्ले किया और उसके लिए बहुत सारे क्रेडिट भी आपको मिले, तो किसको आप उसमें आप बधाई के पात्र मानते हैं? कैसे लोगों को आप क्या कहना चाहेंगे उसके लिए?
देखिए, आपका प्रश्न बड़ा जटिल है और मुझे उम्मीद नहीं थी कि आप इतना कड़ा प्रश्न हमसे करेंगे, क्योंकि इसका उत्तर चंद शब्दों में देना बड़ा ही कठिन हमें महसूस हो रहा है। लेकिन एक बात मैं आपको बता देता हूँ कि हम लोगों का जो सामाजिक परिवेश है, हम लोग गांव में पले बढ़े पढ़े और वहाँ से इस जगह तक आए हैं, तो नेचुरली एक सामान्य जीवन और एक सामाजिक परिवेश जो ग्रामीण वातावरण से है, उसमें रहने का हम लोगों का बचपन का अनुभव है। आज भी मैं गांव से जुड़ा हुआ हूँ और जो आम जन की असुविधाएं, कठिनाइयाँ हैं, उसे मैं व्यवहारिक रूप से देखते रहा हूँ। प्रशासन जो हम लोगों ने चलाया है वो एक तरह से पेड सोशल सर्विस है। हम लोग सोशल सर्विस करते हैं जिसके लिए सरकार हम लोगों को तनख्वाह देती है और उस तनख्वाह को लेने के बाद हम लोग सामाजिक कार्य करते हैं ताकि सरकार का निर्णय, सरकार की नीतियाँ, सरकार की योजनाएं जन जन तक पहुँच पाए। यही हम लोगों का उद्देश्य होता है और इसी को हम लोगों ने प्रयास किया कि हर गरीब व्यक्ति तक हमारी जुड़ाव हो। और आपको आश्चर्य होगा कि जब हम मुंगेर में जिला पदाधिकारी के रूप में काम कर रहे थे तो वहाँ के जितने भिखमंगा थे जो घूमते रहते थे, उन सभी लोगों को हमने जोड़ दिया और सारे लोगों को बीपीएल से जोड़ने के बाद सबको हम लोगों ने कार्ड मुहैया कराया और हर गरीब को जो वहाँ पे भीख माँगता था, सड़क पे जिसके लाचार था, उसे मुफ्त राशन की व्यवस्था में हम लोगों ने जोड़ा।
जी।
तो इन सभी चीज़ों को लेकर के एक ऐसा मानसिकता, एक ऐसा परिवेश बना जिससे जो जब जिम्मेवारी मिली उसे हमने प्रयास किया कि बखूबी निर्वहन करें।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद उदय सर, आपने सारे विषयों को बड़े कम शब्दों में रख दिया, पूरे अपने ब्यूरोक्रेसी के सारे समय को। उसमें एक अनुभव जो थोड़ा अनूठा है और सब जगहों से, वर्ल्ड बैंक में काम करना। तो जब आप वर्ल्ड बैंक के लिए सेवा दे रहे थे तो उस समय जब भारत के या बिहार के जब इशू और प्रॉब्लम्स या उसके कंटेंट्स आते होंगे उसके, तो उसमें आपको क्या समझ आ रहा था कि उस पर क्या करना चाहिए?
देखिए, मैं वर्ल्ड बैंक का एक प्रोजेक्ट था पीएचईडी में, जिसको एसपीएमयू बोलते थे, और वो बिहार के कुछ सेलेक्टिव डिस्ट्रिक्ट्स में वो प्रोजेक्ट चल रहा था और उसमें स्वच्छ जल और सैनिटेशन से संबंधित कार्यक्रम चलाए जा रहे थे।
जी। जी। जी।
मैं उस प्रोजेक्ट का प्रोजेक्ट डायरेक्टर था।
जी।
वो वर्ल्ड बैंक संचालित प्रोजेक्ट था, उसका फंडिंग वर्ल्ड बैंक से होता था और उसका प्रोजेक्ट डायरेक्टर मैं ही था। और उस समय सैनिटेशन भी पीएचईडी ही देखती थी, इसलिए बिहार के सैनिटेशन से संबंधित काम भी वर्ल्ड बैंक के माध्यम से मेरे ही द्वारा किया जाता था। तो निश्चित तौर पे वो एक सेलेक्टिव डिस्ट्रिक्ट्स में प्रोजेक्ट था और arsenic free, chemical free, iron free और ये इस तरह का जो सल्फ़र फ्री वाटर, जो जितने जो केमिकल्स हैं वो पानी में जो डिजॉल्व हो जाते हैं, उन केमिकल्स को हटा करके और लोगों को पानी मुहैया कराने के लिए वो प्रोजेक्ट था, ताकि लोग स्वस्थ रहें, स्वच्छ रहें। तो उस प्रोजेक्ट का हम प्रोजेक्ट डायरेक्टर थे और उसमें हम लोगों ने प्रयास किया था कि जनता को इस तरह का जल मुहैया कराया जाए और बहुत सारे जगहों पे ये चल भी रहा था। आज वो सफलतापूर्वक काम भी कर रहा है। अब प्रोजेक्ट वो शायद है या नहीं ये हमें नहीं मालूम है, लेकिन जहाँ ये व्यवस्था किया था और बड़ी ही सफलतापूर्वक वो सभी योजनाएँ चल रही थी।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। आपने बिल्कुल ठीक कहा। आज उसी आधार पर बिहार सरकार लगभग हर गांव में, क्योंकि आप लोगों की सरकार साथ रही है, हर गांव में जो स्वच्छ जल प्रोवाइड कर रहे हैं, पाइप से जल की सुविधा हो रही है लोगों को गांव-गांव में, वो हमको लगता है कि कहीं ना कहीं वहां से इंस्पिरेशन जरूर उनको मिला होगा, जहां आपने उस बातों को, उस विचार को अपने निदेशकशिप में उनको बताया होगा, राज्य सरकार को निर्देश दिए होंगे।
अब पार्टी पे आते हैं। भारतीय जनता पार्टी बिहार की एक बड़ी मजबूत और संगठित पार्टी है, क्योंकि संगठन सर्वोपरि है भारतीय जनता पार्टी में, आपकी पार्टी में। आपको स्पोक्स पर्सन बनाया गया, तो आपका जुड़ाव भारतीय जनता पार्टी से हमें ऐसा लगता है कि छात्र जीवन से था, या फिर जब आप जब अपने जॉब में थे, जब आप भारतीय भारतीय प्रशासनिक सेवा में थे तब से हुआ, या फिर उसके बाद आप भारतीय जनता पार्टी को स्वीकार किया कि हमको इस प्लेटफॉर्म पे काम करना चाहिए?
नहीं, ऐसा है कि बचपन से हमारे गांव में एक पुराने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के स्वयंसेवक थे, वो आया करते थे, संघ की शाखाएं वो लगाते थे और हमारा भी बचपन में उनसे जुड़ाव था, उनसे बहुत सारी बातों को हमें जानने का अवसर मिलता था। सेवा काल के दौरान भी ये लोग हमसे मिलते जुलते रहते थे और चूँकि आज विश्व की सबसे बड़ी पार्टी भारतीय जनता पार्टी है और बाकी जो पार्टियां हैं वो सामयिक हैं, उसमें लगता है कि बहुत कम उनका जीवन है और वो निर्णय जो उनका होता है वो ऑटोक्रेटिक है, उसमें एक व्यक्ति के द्वारा कॉरपोरेट नेचर के में वो पार्टियां चलाई जाती है। तो हमने भारतीय जनता पार्टी को इसलिए प्रेफर किया कि ये विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है और इस पार्टी में डेमोक्रेटिक डिसीजंस होते हैं, ये केवल एक व्यक्ति की पार्टी नहीं है और इसमें केवल एक व्यक्ति यह नहीं कह सकता है कि वो जो चाहता है वही होगा। तो इन सभी चीज़ों से प्रभावित होकर के हमने भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन किया।
जी उदय सर, आपने संघ की बात की, तो संघ दुनिया की सबसे बड़ी इकाई है जो मानव सेवा के लिए और समाज सेवा के लिए जानी जाती है, और भारत में इसको संस्कृति संवर्धन और संस्कृति रक्षण के रूप में देखा जाता है, एक शील्ड के रूप में, एक रक्षक के रूप में। तो आरएसएस के खिलाफ बहुत सारे ऐसे लोग जो आरएसएस को नहीं जानते, संघ को, को नहीं जानते, वो जब कुछ बोलते हैं तो आपके मन में क्या भाव आता है?
देखिए, उससे पीड़ा होती है, चूँकि संघ के विषय में जो लोग बोलते हैं उनको संघ की बहुत सारी चीज़ों की जानकारी नहीं होती है। विरोध करना अपने जगह पे है। आप अगर संघ के भावनाओं से, संघ के विचार से, कोई ज़रूरी नहीं है कि हर व्यक्ति संघ के विचार को माने ही और उसका भी वही मानसिकता हो जो संघ की सोच है, लेकिन अगर आप भिन्न हैं तो आप उसके सिद्धांतों को आलोचना करिए, उसके लिटरेचर को पढ़िए, समझिए। हम अभी ऑर्गेनाइज़र उनका एक मैगज़ीन आता है, उसको मैं पढ़ता हूँ और मुझे आश्चर्य होता है कि इतने रखा जाता है।
जी।
तो जो संघ की आलोचना लोग करते हैं वो सुपरफिशियल है और इस तरह के आरोप उस पर लगाते हैं जिस जो उस कहीं भी उसको आप सोच नहीं सकते हैं और ना उसमें काम करने वाले लोग ऐसा सोच सकते हैं, इस तरह के आरोप लगाया जाता है। अब आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि जो पीएफआई के लोग पकड़े गए, जो भारत के में आतंकवाद फैलाने में लगे हुए हैं, जो गजवाए हिंद की चर्चा करते हैं, उन लोगों ने जब पकड़ाना शुरू किया तो जवाब में कहा कि हम तो वही करते हैं जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ करती है।
हम्म।
लेकिन आप आश्चर्यचकित होंगे ये जान करके कहीं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ देश को तोड़ने की बात तो नहीं करती है।
बिल्कुल।
कहीं किसी उग्रवादी, आतंकवादी या इस तरह के कोई घटना में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का कोई हाथ नहीं होता है।
जी।
राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ मानव त्रासदी, नेचुरल कैलेमिटी, बड़े बड़े डिसास्टर में उसके एक एक स्वयंसेवक खड़ा होकर के लोगों को सहयोग करते हैं। जब कोरोना काल में विस्थापित हो रहे थे लोग और दूसरे लोगों को हिम्मत नहीं हो रही थी कि उनको जा कर के पानी पिलाएँ, यहाँ तक कि घर के लोगों ने उनके लिए दरवाज़ा बंद कर दिया था।
जी। जी।
घर के लोग भी उन्हें घर में प्रवेश इसलिए नहीं होने देते थे कि कहीं वो कोरोना का वायरस लेकर घर में ना आ जाए।
हम्म।
उस समय राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के लोग पूरे देश में जहाँ तहाँ उनके लिए खाना, दवा, पानी और अन्य रहने की सुविधाओं की व्यवस्था कर रहे थे अपनी जान को हथेली पर लेकर के। तो ये चीज़ें उसके आलोचक नहीं देखते हैं। वो केवल एक चीज़ देखते हैं कि ये एक हिंदू राष्ट्र की बात करते हैं, ये अखंडित भारत की बात करते हैं। अगर अखंडित भारत की बात करते ही हैं तो उसमें क्या गलती है?
जी।
क्या किसी ने भी भारत के विभाजन को आज तक बरसों इतने दिन हुई आज़ादी की, कोई भी भारतीय भारत के विभाजन को क्या मानसिक रूप से स्वीकार किया है?
बिल्कुल।
कोई नहीं किया है। तो ये भले ही भय से नहीं बोले, वोट की डर से नहीं बोले कि हमको एक वोट से वंचित होना पड़ेगा, लेकिन यह सच्चाई है कि आज के दिन भी <coughs> सॉरी अखंड भारत हर भारतीय का सोच है और हर भारतीय की मानसिकता है।
कोई बात जी। उदय सर, आपने बिल्कुल बहुत सुंदर बात कही कि जो नहीं जानते संघ को या संघ के क्रियाकलापों को, तो स्वाभाविक है कि अज्ञानता बस बहुत सारी बातों को कही जा सकती है। लेकिन एक बात मैं देख रहा हूं अभी, क्योंकि अब पार्टी लेवल की बात है कि नौ राज्यों में चुनाव है इस वर्ष, और हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जो पूरे विश्व में एक विश्व नेता के तौर पर और नेतृत्वकर्ता के तौर पर जाने जाते हैं, वो अब बिल्कुल उनके बातों से ऐसा लगता है, उनके हाव भाव से ऐसा लगता है हम मीडिया पर्सन को कि वो चुनाव मोड में आ गए हैं अब, क्योंकि उनको ये लगता है कि 2024 का चुनाव इस नौ राज्यों में होते हुए चुनाव के रास्ते से गुजरेगा और ये सेमीफाइनल होगा, फाइनल 2024 में होगा। तो क्या आप लोगों के पार्टी लाइन में कभी इस बातों के डिस्कशन शुरू हुए हैं या आपकी तैयारी शुरू हो गई है उसकी?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो हमेशा कोई ना कोई राजनीतिक कार्यक्रम से जुड़ी रहती है और भारतीय जनता पार्टी का हर क्षेत्र में कोई ना कोई कार्यक्रम चलते रहता है और आपने बहुत सही कहा कि चूँकि नौ राज्यों में चुनाव है तो पार्टी गियरअप निश्चित तौर पे है और पार्टी को पूरा विश्वास है। चूँकि देखिए, हमने बहुत बड़ा बड़ा काम किया है इस देश में। आप देखेंगे पाकिस्तान में, आप देखेंगे श्रीलंका में आज खाने का मारामारी है। लंका जब हम लोग अपने ट्रेनिंग के दौरान एक बार गए थे तो हम हम लोगों को आश्चर्य होता था और हमें बताया गया कि आपके कुछ जो चंद राज्य हैं विकसित, उनसे थोड़ा सा आगे लंका का आर्थिक स्थिति है। और वहाँ पे, वहाँ की सफाई, वहाँ की लिटरेसी, वहाँ जो स्लीडा इंस्टीट्यूट में हम लोगों ने ट्रेनिंग किया था, उस इंस्टीट्यूट का अपकीपिंग, ये सब देख करके हम लोगों को भी बड़ा अच्छा लगा लगा कि भाई पास में एक बहुत अच्छा राष्ट्र हम लोगों के आसपास ही आज़ाद हुआ और अच्छा विकास कर रहा है। लेकिन ये सारा विकास बालू के भीत पर था और एक कोरोना के वायरस ने दो ढाई वर्ष के अवधि में लंका के अर्थव्यवस्था को पूरी तरह से झकझोर कर रख दिया और ऐसा रखा कि राष्ट्रपति भवन में लोग खाना खोजते हुए घुस गए।
जी।
आज लगभग पाकिस्तान की वही स्थिति है।
जी।
हम लोगों ने भारत में मुफ्त कोरोना वैक्सीन अपने सभी नागरिकों को दिया। हम लोग यहाँ पे 80 करोड़ से ऊपर लोगों को मुफ्त में राशन दे रहे हैं। हम लोग यहाँ पे जिनको घर नहीं है उनको रहने के लिए करोड़ों लोगों को छत दिया है और, और इस तरीके से बहुत सारी कल्याणकारी योजनाएं आपके देश में चलाई जा रही है और उन योजनाओं के बल पे हम लोगों को पूरा विश्वास है। आप देखिए आयुष्मान भारत, आयुष्मान भारत ने आश्चर्यजनक रूप से काम किया है गरीबों के बीच। जिन्हें इलाज के लिए पैसा नहीं था उनको पाँच लाख रुपया तक का इलाज मुफ्त आयुष्मान भारत के तहत हो रहा है। तो आप सोच सकते हैं कि ऐसी योजनाएं, उज्ज्वला योजना, महिलाएं गैस के बिना ऐसे ही खाना बनाती थीं पुराने ज़माने के सिस्टम से। हम ये मानते हैं कि हमने एक बार सिलेंडर दिया, एक बार कनेक्शन दिया, इसके बाद अब अगर कोई उम्मीद करे कि हर महीने महीने हम लोग सिलेंडर देंगे और कनेक्शन का पूरी व्यवस्था रखेंगे तो ये थोड़ा कठिन है। लेकिन इसी कनेक्शन के लिए बरसों बरसों लाइन लगता था और ये कनेक्शन में कालाबाजारी होती थी और हर घर के महिला को हम लोगों ने इसको दिया।
जी। जी।
आपको आश्चर्य होगा ये जान करके कि इस तरह के जितने welfare schemes Bharatiya Janata party के द्वारा चलाए गए इस सरकार के माध्यम से, इन सभी में महिलाओं को प्रमुखता से रखा गया। तो जो सरकार का बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना था, उसमें बेटियों को, महिलाओं को घर में प्राथमिकता मिले, इस कारण इस स्कीम को आगे बढ़ाया गया, ताकि महिला को ही आगे रख करके उन्हीं के नाम से इन सभी स्कीम्स को चिन्हित किया जाए, कनेक्शन उनको दिया जाए। आपने देखा होगा जो बैंक से रिलेटेड हम लोगों ने जीरो बैलेंस पे जो खाता खोला गया, उसने लिटरेसी रेट को बढ़ा दिया। महिलाओं गाँव में बैंकिंग सुविधा को लेने के लिए जो महिलाएँ अपना हस्ताक्षर नहीं कर पाती थीं, वो महिलाएँ हस्ताक्षर करना सीख गई। तो ये सारी जो हम लोगों ने कल्याणकारी योजनाएँ चलाई, इन योजनाओं का परिणाम है कि हम लोगों को जनता का विश्वास मिला और जन हम लोगों को वोट की पूरी उम्मीद रहती है।
जी भैया, अब सेकेंड लास्ट क्वेश्चन बिहार की राजनीति पे आते हैं। बिहार में नीतीश कुमार की सरकार चल रही थी आपके समर्थन से, लेकिन नीतीश जी ने किस कारणवश अपने आप को विड्रॉ कर लिया सरकार से और फिर वो दूसरी पार्टी जो आरजेडी है वहाँ की एक पार्टी, उसके साथ मिलकर सरकार चला रहे हैं। तो भारतीय जनता पार्टी के साथ जो उनका स्वाभाविक गठबंधन था, जो प्री पोल गठबंधन बोलते हैं, लेकिन अब वो अस्वाभाविक गठबंधन में आ गए हैं। बड़ा कसम कसमकस भारतीय माने बिहार की राजनीति में चल रही है। तो वहाँ पर आपकी पार्टी कैसे देख रही है सरकार को? क्या सरकार वहाँ पर अगर अपदस्थ होती है या अल्पमत में आती है तो आप फिर सरकार में शामिल होंगे या राष्ट्रपति शासन लागू करने की अनुशंसा होगी?
देखिए, आपका इस प्रश्न में दो पहलू।
जी।
पहला, आपने कहा कि हमारे साथ उनका स्वाभाविक गठबंधन था, तो नेचुरली जितना उनका कार्यकाल रहा है, उस कार्यकाल का जो मैक्सिमम हिस्सा है वो भारतीय जनता पार्टी के साथ रहा है, चाहे वो केंद्र में मंत्री हों, चाहे बिहार में मुख्यमंत्री हों।
जी। जी।
और उनको भारतीय जनता पार्टी ने तब स्थापित किया, उनको सम्मान और प्रतिष्ठा दिया, जब वो राष्ट्रीय जनता दल के विरुद्ध अपना राजनीति शुरू किए, प्रचार प्रसार शुरू किए। और भारतीय जनता पार्टी का एकमात्र उद्देश्य था बिहार को जंगल राज से मुक्त कराना। जो बिहार में कुशासन था, मिसरूल था, जो वहाँ तेल पिलावन, लाठी भजावन रैली और ये सब होते थे, चारा चरवाहा विद्यालय की बात होती थी, और पंद्रह वर्षों में बिहार कितना पीछे चला गया इसके आप अनुभव नहीं कर सकते हैं। वो पंद्रह वर्ष स्वर्ण काल था, उसमें देश के बहुत सारे राज्य बहुत आगे गए और हम लोग इस तरह के फिजूल के समय में हम लोगों ने केवल बर्बादी बिहार की देखी। यही रांची से टाटा जाने में हमको याद है, उस समय हम रांची से जब टाटा जाते थे तो हमको पूरा दिन रांची पहुंचने में लग जाता था टाटा से, पूरा दिन।
हाईवे की ऐसी स्थिति थी, अलकतरा घोटाला हुआ, रोड बनाने के लिए अलकतरा आया, अलकतरा को लोगों ने बेच दिया। तो नेचुरली नीति माननीय मुख्यमंत्री जी की जो राजनीति जो अपने इस मुकाम तक पहुंची, वो राष्ट्रीय जनता दल के आलोचना से पहुंची, राष्ट्रीय जनता दल का विरोध करके पहुंची। भारतीय जनता पार्टी ने उनको भरपूर सहयोग दिया और अब उनका जो एम्बिशन है भारत के प्रधानमंत्री बनने का, अब बनेंगे नहीं बनेंगे इस विषय पे मैं नहीं जाना चाहता हूँ, क्योंकि एक राज्य के एक छोटे से दल जिसका 45-40 विधायक हो, वो देश में प्रधानमंत्री बनने का सपना संजोए हुए हो, तो ये बड़ा मुश्किल और कठिन लगता है। लेकिन उनका केवल एम्बिशन भारत के प्रधानमंत्री बनने का हम लोगों से दूरी बनाया, चूँकि भारत के प्रधानमंत्री का भारतीय जनता पार्टी में कोई वैकेंसी नहीं था और हम लोगों के साथ रहते हुए उनका ये एम्बिशन पूरा नहीं होता। एक गठबंधन बनाया जो स्वाभाविक नहीं है, नेचुरल नहीं है, जैसा कि आपने कहा।
जी, तो अब जो है बिहार की राजनीति को ये लास्ट सवाल है, क्योंकि आपके पास समय की कमी है, फिर अभी यात्रा करनी है। तो ये जो बिहार की राजनीति है, कैसे देखते हैं आप? क्या इतनी अस्थिर राजनीति से क्या राज्य का कल्याण होगा या भारतीय जनता पार्टी क्या रोल प्ले करेगी अभी? क्योंकि अभी तो आ, कई एक विकास योजनाएं जो है एक खींचातानी में लटकता जा रहा है, कहीं लाठी चार्ज हो रहे हैं, कोई अगर डिमांड मांगने जा रहा है तो अमूमन तौर पे उसको झिड़क दिया जा रहा है। मैं कहीं ना कोई सरकार और न कोई किसी जनता से दरकार, सरकार और दरकार दोनों में बड़ा फर्क दिखाई दे रहा है। क्या
देखिए, लोकतंत्र में जनता मालिक है। लोगों को भले ही ये बात समझ में आए या नहीं आए, गरीब गुरबा जनता जो खेतों में काम करता है, करती है, किसान मजदूर जो अपना श्रम देते हैं, उनको भी राजनीति की पूरी जानकारी रहती है। आपने जो कहा कि लाठी चार्ज हो रहा है, जो रोजगार मांगने जा रहे हैं उनको डंडा से पीटा जा रहा है, जो एनटीपीसी में किसान जिनका ज़मीन का अधिग्रहण हुआ, वो जब अपने ज़मीन का मुआवजा मांगने बक्सर में गए तो उनके घरों में घुस करके पुलिस ने सोते हुए महिलाओं को पीटा।
जी।
और ऐसी स्थिति हुई कि सैकड़ों परिवार वहाँ पे पीटे गए और महिलाएं डेढ़ दो बजे रात को जो सो रही थी उनको जगा जगा करके डंडा से पुलिस ने मारा। तो ये स्थिति बिहार में है और बिहार की जनता इसे देख रही है। जब चुनाव आएगा तो जनता इसका पूरा हिसाब ले लेगी।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने बेबाकी से सारे सवाल का जवाब दिए। बिहार एक वो भूमि है, वो पुण्य भूमि है कि जहाँ से बुद्ध, जहाँ से बड़े बड़े ऋषि मुनि, जहाँ से राजेंद्र प्रसाद प्रथम राष्ट्रपति, जहाँ से जयप्रकाश नारायण, जहाँ से शेरशाह सूरी, और जहां से ग्रेट अशोका, भारत का वो वैभव, वो काल जो बिहार से ही शुरुआत होती थी, और आज भी वो बिहार वो स्थिति में है, लेकिन नेतृत्व और नेतृत्व के बीच में कहीं ना कहीं एक भावावेश और कहीं ना कहीं कोऑर्डिनेशन की कमी बिहार को खाए जा रही है और बिहार को उस वैभव तक पहुंचने में रोक रही है। मेरा अपील हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी से होगा, क्योंकि जैसे उन्होंने भारत को डिजिटल इंडिया बनाया, क्योंकि एक सब्जी वाला भी, एक ढोलक बजाने वाला भी और एक चाय बेचने वाला भी सब अपने दुकान पर यूपीआई नंबर रखता है और डिजिटल ट्रांजैक्शन हो रहा है। विश्व की सबसे बड़ी बातें हो रही हैं, सबसे ज़्यादा ट्रांजैक्शन हमारे भारत में होता है। दूसरी बात, जहां तक हमारे प्रधानमंत्री जी ने बहुत ऐसे कार्य योजना महिलाओं के लिए किया और इस छात्रों के लिए किया, और अब जब रोजगार की पचहत्तर पचहत्तर हज़ार वैकेंसी के साथ वो रोजगार पत्र बांट रहे हैं, तो ये बहुत बड़ा काम है। लेकिन मेरी अपील उनसे ये होगी कि एक बार उनकी निगाह हमारे बिहार पे भी पड़े, क्योंकि बिहार पे अगर उनकी निगाह पड़ती है और बिहार में उसी विजन के साथ वो काम अगर करते हैं, तो मेरा बिहार भी, हमारा बिहार भी एक ग्रेट बिहार होगा और वो बिहार पूरे भारत को सर्व करेगा जो हमेशा से करता आया है। नमस्कार, डॉक्टर अनुज शर्मा की तरफ से।